तो हम लोग जब भी मिर्च की फसल लगाते हैं तो हम किसान भाइयों को ये भी सलाह देते हैं कि फसल के चारों तरफ दो लाइन मक्के की बॉर्डर क्रॉप लगाएं। तो यदि अगर हम बॉर्डर क्रॉप लगाते हैं, बॉर्डर वाली फसल लगाते हैं, जैसे मक्का है, ज्वार है, तो इनकी लंबाई काफ़ी ज़्यादा होती है मिर्च से और ये सफ़ेद मक्खी के डायरेक्ट प्रवेश पे रोक लगाती है। तो मक्खी, सफ़ेद मक्खी डायरेक्ट खेत में नहीं घुसती है, जिससे उनका ट्रांसमिशन जो वायरसेस का होता है एक खेत से दूसरे खेत में, वो प्रभावित होता है, जिससे खेत में लक्षण और कम दिखाई देते हैं। तो यदि इन सब बातों का ध्यान रखें तो हम लोग इस अपनी फसल को काफ़ी हद तक विषाणु जनित बीमारियों से बचा सकते हैं। इन विषाणुओं के अतिरिक्त हम लोग देखते हैं कि मिर्च में एक बहुत बड़ी समस्या आती है अभी, पत्तियों का ऐठन, जो कि वो पत्ती नीचे की तरफ मुड़ी हुई होती है। विषाणुओं में हम लोग देखते थे जो लीफ कर्ल बीमारी होती थी उसमें पत्तियां ऊपर की तरफ मुड़ी होती थी, लेकिन इस इन इस इस तरीके के पौधों में पत्तियां नीचे की तरफ मुड़ी हुई होती हैं। इनके अंदर जो इस तरह के लक्षण अगर पौधों में दिख रहे हैं तो ये इस बात का संकेत देता है कि इन पौधों में माइट का अटैक, इनके अंदर माइट का इन्फेस्टेशन हुआ हुआ है इन पौधों के अंदर। ये हम लोग देख सकते हैं पत्ती पूरी तरीके से नीचे की तरफ मुड़ गई हुई है और इनमें एक जो एक बहुत महत्वपूर्ण लक्षण दिखता है, अगर इन पत्तियों को हम पीछे से पलट करके अगर हम देखते हैं तो इनमें एक वेलवेट या ब्राउन कलर का एक क्रस्ट दिखता है, पपड़ी टाइप की दिखती है। ये इस बात का इंडिकेशन है कि हमको पता चलता है कि इसमें माइट का इन्फेस्टेशन हुआ है। तो इसके नियंत्रण के लिए हम लोग को सबसे ज़्यादा ज़रूर ज़रूरी है कि अगर ये अगर हमको खेत में अगर इस तरह का लक्षण अगर हमको दिखता है तो इनमें हम लोग फ़ौरन दवा का छिड़काव करें। इसके अंदर हम लोग स्पायरोमेसिफेन दवा आती है मार्केट में अवेलेबल है ये दवा। ये दवा एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से हम लोग इसका मिर्च में छिड़काव करें। इससे निश्चित तौर पर इस बीमारी पे हम लोग काफ़ी हद तक कंट्रोल करते हैं।